बिहार में शराबबंदी कानून और जहरीली शराब पर जो बहस छिड़ी है, उस पर अब राष्ट्रीय जनता दल ने अपने ही सरकार को नंगा कर दिया है। कई जो खुलासे हैं वो राष्ट्रीय जनता दल के विधायकों द्वारा किए गए हैं, जिसके बाद नीतीश कुमार अब कहीं ना कहीं और परेशान नजर आएंगे। दरअसल बिहार के सत्तारूढ़ विधायकों ने, विधान पार्षदों ने एक न्यूज़ चैनल के स्टिंग ऑपरेशन में शराबबंदी को लेकर बयानबाजी कर रहे नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव को नंगा कर दिया है। खुफिया कैमरे के सामने राजद के एक विधान पार्षद ने कहा कि तेजस्वी यादव तो खुद शराब पीते हैं, वे चाहते हैं कि एक दिन में शराबबंदी खत्म हो जाए, लेकिन नीतीश के सामने बोल नहीं पाते। राजद के विधायकों ने कहा कि हर गांव में शराब बन रहा और बिक भी रहा है। नीतीश कुमार की जिद ने बिहार को बर्बाद कर दिया है। एक न्यूज़ चैनल के स्टिंग में सबसे बड़ा खुलासा राजद के विधान पार्षद यानी एमएलसी rambali chandrawanshi ने किया है। रामबली सिंह ने दावा किया है कि तेजस्वी यादव खुद शराब पीते हैं। ये अलग बात है कि नीतीश की जीत पर और नीतीश के सामने कोई बोल नहीं पाता। एमएलसी रामबली सिंह ने कहा कि मुख्यमंत्री सुनना नहीं चाहते हैं और तेजस्वी यादव को बोलने की हिम्मत नहीं है। हम तो छोटे लोग हैं, कैसे बोलेंगे? सब जानता है कि शराब नीति फेल है, लेकिन कोई बोल नहीं रहा। आधे से ज़्यादा मंत्री और विधायक दारू पीते हैं, आधा से ज़्यादा ऑफिसर दारू का सेवन करते हैं। रात में पता करिए कि कितने अफसरों के यहाँ दारू चल रहा है। राजद के एमएलसी रामबली सिंह ने कहा कि तेजस्वी यादव का बस चले तो वो एक दिन में दारू चालू कर देंगे। नीतीश कुमार की ही पार्टी में नीतीश को छोड़कर बाकी सब लोग शराब पर रोक हटाने के पक्ष में हैं। आज तेजस्वी यादव सरकार में आएंगे, कल से शराबबंदी खत्म हो जाएगी। ये तो सिर्फ नीतीश की जिद है जो शराबबंदी को लागू किए हुए है। नीतीश कुमार खुद पॉलिटिकल आदमी नहीं है, सत्रह साल से कोई चुनाव नहीं जीता। नीतीश कुमार कोई लीडर थोड़े ही हैं, वह तो मैनेजमेंट के जरिए मुख्यमंत्री बना हुआ है। इस स्टिंग ऑपरेशन में राजद के एमएलसी रामबली सिंह ने कई बातों का खुलासा किया है। उन्होंने कहा है कि रूलिंग पार्टी के हैं लेकिन खुलकर बोल नहीं सकते, लेकिन बिहार में जहां चाहिएगा वहीं शराब मिल जाएगा। फ़ोन कीजिएगा, होम डिलीवरी हो जाएगी। शराब की डिलीवरी माफियाओं के हाथ में चल गई है, इसमें बहुत बड़े-बड़े लोग शामिल हैं। पैसे वाले पीकर बच रहे हैं, गरीब असहाय लोग फंस रहे हैं। रामबली सिंह ने कहा कि हम तो राजद में होने के कारण नहीं बोल पा रहे, लेकिन जीतन राम मांझी कुछ बोलकर चुप क्यों हो जाते हैं? उन्हें लगातार बोलना चाहिए। रामबली सिंह यादव ने इस स्टिंग ऑपरेशन में विस्तार से बताया कि गांव-गांव में शराब कैसे बन रही है। उन्होंने कहा कि पहले शराब बिकती थी तो उस पर सील मुहर रहती थी, उसकी गारंटी होती थी। अब जहर बिक रहा है और लोग पी रहे हैं। मुख्यमंत्री जिद बनाकर रखे हैं कि विपक्षी भाजपा वाले कुछ भी नहीं कर रहे। राजद के एक और एमएलसी ने बड़ा खुलासा इसी स्टिंग ऑपरेशन में कर दिया है। विधान पार्षद ने कई जो सनसनी खुलासे हैं वो किए हैं। गया से राजद के विधान पार्षद नागेंद्र यादव ने कहा है कि किसी सरकार को लोगों को खाने और पहनने पर रोक नहीं लगाना चाहिए, लेकिन यहाँ तो नीतीश कुमार ने जिद कर दिया है। नागेंद्र यादव ने स्टिंग ऑपरेशन में स्प्रिट से शराब बनाने का पूरा तरीका बताया है। उन्होंने दावा किया है कि बिहार के हर गांव में शराब बनती है और हर गांव में शराब बिकती है। उन्होंने कहा कि बाहर से भी बड़े पैमाने पर शराब आ रही है। राजद के विधान पार्षद ने खुफिया कैमरे के सामने दावा किया है कि छपरा में जहरीली शराब से कम से कम 200 लोग मरे हैं, लेकिन पूरा आंकड़ा सामने नहीं दिया जा रहा। उन्होंने कहा कि बिहार में असली सरकार तो ब्यूरोक्रेसी चला रही है, सच कहां से सामने आएगा। राजद एमएलसी ने कहा कि शराबबंदी से बिहार का बहुत बड़ा नुकसान हो रहा है। इससे बिहार को मिलने वाला रेवेन्यू तो खत्म हो ही गया, लोगों की स्वास्थ्य भी खराब हो रही है। न्यूज़ चैनल के इस स्टिंग ऑपरेशन में भाजपा के विधायक ने भी शराबबंदी का सच सामने लाया है। भाजपा के विधायक और पूर्व मंत्री नारायण प्रसाद ने कहा कि बिहार में अवैध शराब व्यवसाय बन गया है, किसी भी प्रखंड में चले जाइए वहां शराब बन रहा है। उन्होंने कहा कि किसी विधानसभा में कोई प्रखंड चुन लीजिए, आप चलिए मेरे साथ, वहां शराब मिल जाएगा। कोई ऐसा गांव पंचायत नहीं जहां शराब नहीं बनता। नारायण प्रसाद ने कहा कि शराबबंदी के फेरे में पुलिस थक गई है, नीतीश रिजिड हो गए हैं कि सिर्फ शराब पकड़ना है, पुलिस क्या करेगी। नीतीश कुमार ने जो मन में आया वह कानून बना दिया। पहले तो भी ये कानून बना दिया था कि जिसके घर में शराब की बोतल मिलेगी उसका भी घर जब्त कर लेंगे। उन्होंने कहा कि शराबबंदी ऐसा कारोबार बना है कि गांवों में जितने गरीब घर हैं वहां टीवी मोटरसाइकिल लगा हुआ मिलेगा, घर में पैसे आ गए हैं। अब अवैध शराब के कारोबार के कारण ये सब तमाशा बिहार में चल रहा है। निश्चित तौर पर जो स्टिंग ऑपरेशन एक निजी चैनल ने किया है, उसके बाद अपने ही सरकार के जो एमएलए हैं उनके उनके बयानों से नीतीश कुमार की फजीहत हो गई है। जिस तरीके से राजद एमएलसी rambali chandrawanshi ने शराब के इस बंदी पर सवाल खड़े किए हैं और कहा है कि गांव-गांव शराब बिकता है, तेजस्वी यादव को शराब पीने वाला बताया है, तो निश्चित तौर पर शराबबंदी वाले बिहार में नीतीश सरकार अब नंगी हो गई है।